पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गद्दावर नेता इमरान मसूद saharanpur लोकसभा सीट से तीसरी बार चुनाव लड़ने जा रहे हैं। बिल्कुल पीक पर है, सिर्फ सात दिन बचे हैं वोटिंग के लिए। और इमरान मसूद पहले राम राम पर आए और अब मंदिर भी जा रहे हैं। कैसे बदला इनका मूड, जानते हैं इमरान मसूद से।
<laughs> अच्छा, मुझे अरे शुक्रिया, लेकिन आप ये बताइए कि मैं तो जैसा था वैसा हूँ, आप लोगों ने मुझे ऐसा बना रखा था, मैं तो यही था जो आपको अब दिखाई दे रहा हूँ।
इमरान भाई, News18 में स्वागत है जी।
मेरे तो आसपास को भी सांप्रदायिकता कभी छू के नहीं गुजर सकती। जिस परिवेश में मेरी परवरिश हुई है, जो मेरी पारिवारिक पृष्ठभूमि है, तो हम सांप्रदायिकता के तो आसपास भी नहीं जा सकते।
लेकिन कहीं ना कहीं 2014 में जो क-, जिस प्रकार से आपने कड़े बयान थे, उसको लेकर अब जो है आप इतने नरम आ रहे हैं,
मेरा बयान नहीं था, मेरा बयान नहीं था, मेरा बयान नहीं था, मेरा बयान नहीं था। वो आप भी जानते हो, यहाँ की लोकल बो-, बोलचाल था और मैंने उसके बारे में दस बार सफाई दे दी। मेरे बयान ये हैं जो अब चल रहे हैं, ये इमरान है।
बिल्कुल बदल चुके हैं 2014 के मुकाबले इस बार 2024 में बिल्कुल बदले बदले नजर आ रहे हैं इमरान मसूद।
क्यों, क्यों मैंने दो हज़ार पंद्रह में का ही तो वाकया है वो कांवड़ यात्रा वाला, वो तब नहीं था क्या? लेकिन तब आपने दिखाया नहीं। इमरान तो वही है, इमरान कुछ नहीं बदला है,
तो कैसा चल रहा है आपका चुनाव?
बहुत अच्छा चल रहा है, कृपा हो रही है। अभी कृपा सारी हम पर बरस रही है, क्योंकि अहंकार जो हो गया है कि साहब ये राम, राम को लाए हैं, भगवान को भी कोई लाता है क्या? भगवान तो खुद देने वाले हैं, मतलब देने वाले को लोग कहने लगे हम लेकर आए हैं। अरे
लेकिन कांग्रेस ने राम मंदिर से दूरी रखी, उसके बारे में क्या कहना?
कौन कह रहा है, कौन कह रहा है दूरी रखी भाई? कौन कह रहा है ये देश राम का है? राम से कौन दूरी रख सकता है? दिखाई करके थोड़ी ना आप नज़दीकी दिखाओगे। आस्था यहाँ से होती है, मन से। आस्था मन से होती है, दिल से होती है, दिखावे से नहीं होती है।
आपका एक बयान और चर्चाओं में है काफ़ी कि अगर आप दिल से बड़े भाई और छोटे भाई की भूमिका निभाएं तो ये देश बिल्कुल बदल जाएगा।
हाँ बिल्कुल भाई, ब, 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 ये जो मैंने बा, बात वो एक प्रसंग, एक प्रसंग पे कही थी, मैंने प्रसंग भी सुनाया था मैंने रामायण का। तो अगर आप देश के अंदर बहुसंख्यक राम हैं तो अल्पसंख्यक हम भरत हैं। तो भरत की पीड़ा को, दर्द को राम बिना कहे महसूस कर ले तो वही तो राम है, वही तो आदर्श है राम के। शबरी के झूठे बेर का अगर सबको बराबर नजर से देख ले, वही तो राम के आदर्श हैं।
तो अब राम के आदर्श पे चलने के लिए लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं।
अरे चलना चाहिए। अगर आप मर्यादित आचरण करोगे तो राम को ढूंढने की जरूरत नहीं। राम नारा नहीं विश्वास है, ये भौतिकता की नहीं मन की प्यास है। राम नहीं मिलेंगे मंदिर के फेरों में, राम मिलेंगे शबरी के झूठे बेरों में, राम मिलेंगे सीता की पावनता में, राम मिलेंगे अंगद वाले पाँव में, राम मिलेंगे मर्यादा से जीने में, राम मिलेंगे हनुमान जी के सीने में। तो राम को तो आप मर्यादित आचरण करो, खुद ही मिल जाएंगे।
कितने वोटों से जीतने जा रहे हैं?
पता नहीं भैया, इस बार का चुनाव मुझे नहीं पता कितने वोट से जीतूंगा, लेकिन हालात ऐसे हैं कि मुझे हर वर्ग का, हर धर्म का समर्थन मिल रहा है। संविधान, जिस तरह से संविधान के ऊपर बदलने की चर्चा हुई और लोगों में बेचैनी है, तो सबको लगता है कि अगर ये आ गए तो संविधान बदलेंगे, संविधान बदलेंगे तो हमारे अधिकार रुकेंगे, हमारे अधिकार छीनेंगे, लोकतंत्र खत्म होगा। तो इसलिए सब लोग, मुझे हर जाति का, हर धर्म का, हर व्यक्ति का वोट मिल रहा है, इसलिए मुझे नहीं पता कितने ज़्यादा वोट मुझे मिलेंगे।
इमरान मसूद का कहना है कि यहाँ पर मुझे हर जाति, हर धर्म का वोट मिल रहा है। हम कितने वोटों से जीतेंगे इसका अंदाज़ा मुझको भी नहीं है। कैमरा पर्सन विकास के साथ देवेश त्यागी, News18 saharanpur.